नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास का हमारा जो टॉपिक है वो है तुलनात्मक लाभ हानि खाता या आय विवरण, कोऑपरेटिव प्रॉफिट एंड लॉस या इनकम स्टेटमेंट। देखिए, वित्तीय विश्लेषण की हम बात करते हैं तो वित्तीय विश्लेषणों की तकनीक में जो पहली है तुलनात्मक वित्तीय विश्लेषण, कॉम्पेरेटिव फाइनेंशियल एनालिसिस, तो उसके बारे में हमने पीछे की जो क्लास है उसमें अध्ययन कर लिया था कि तुलनात्मक वित्तीय विश्लेषण क्या होता है। तुलनात्मक वित्तीय विश्लेषण के अंतर्गत हमने कॉम्पेरेटिव बैलेंस शीट के बारे में भी पढ़ लिया था। आज की क्लास में हम तुलनात्मक लाभ हानि खाते या तुलनात्मक आय विवरण के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, तुलनात्मक आय विवरण क्या होता है, तो तुलनात्मक आय विवरण के अंतर्गत दो या दो से अधिक अवधियों के अंतर्गत लाभ हानि खाते में या लाभ हानि विवरण में प्रत्येक मद में आधार वर्ष की तुलना में होने वाले परिवर्तनों का प्रतिशत के रूप में मापन किया जाता है और तुलना की जाती है। यानी जो तुलनात्मक लाभ हानि विवरण है, आय विवरण है, उसमें क्या देखा जाता है कि जो दो अवधि या दो से अधिक अवधि के लिए आधार वर्ष से जो वर्तमान वर्ष में या जो आगे के वर्ष है उनमें जो कमी या वृद्धि हुई है या जो परिवर्तन है उसको प्रतिशत के रूप में व्यक्त करते हुए हम ये पता लगा सकते हैं कि लाभ हानि की किस मद में वृद्धि हुई है, किस मद में कमी हुई है, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, कितने प्रतिशत की कमी हुई है, और हम तुलना करने के लिए उनका उपयोग कर सकते हैं। इसलिए हम तुलनात्मक लाभ हानि विवरण बनाते हैं। ठीक है, तो तुलनात्मक लाभ हानि विवरण का जो प्रारूप है वो तुलनात्मक चिट्ठे कॉम्परेटिव बैलेंस शीट के समान ही है। तो इसका देखिए प्रारूप है वो नीचे दिया गया है, इसको हम देख लेते हैं। Comparative income statement for the year ended, जो भी अवधि है वो हम यहाँ लिख देंगे प्रारूप में, जो पर्टिकुलर हो गया। अब एक चीज़ ये ध्यान रखना है कि जो ये नोट नंबर का कॉलम है ये comparative income statement profit and loss statement के अंतर्गत नहीं आएगा, इसमें सिर्फ ये कॉलम आएगा। इसमें प्रीवियस ईयर की राशि, इसमें करंट ईयर की राशि, इसमें जो कमी या वृद्धि है उसको लिखेंगे एब्सोल्यूट चेंज में, और फिर इसमें प्रतिशत निकालेंगे आधार वर्ष से। प्रतिशत का सूत्र क्या होता है कि कमी या वृद्धि बटा आधार वर्ष की राशि गुणा सौ। तो वो इसे हम क्या निकालेंगे, जो प्रतिशत परिवर्तन हुआ है उसको निकाल लेंगे। अब जो एब्सोल्यूट चेंज, जो शुद्ध इसमें इंक्रीज या डिक्रीज जो भी कमी या वृद्धि की हम लिखते हैं, तो वृद्धि होगी तो उसको सीधे लिख देंगे और कमी होगी तो उस राशि को किसमें दिखाएँगे, ब्रैकेट में दिखाएँगे। ठीक है, तो अब देखिए कि जब हम बात कर रहे हैं कि जो इनकम स्टेटमेंट बनेगा या प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनेगा, तो उसमें जो मुख्य मुख्य मदें आती हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। जैसे एक नंबर पर बात करते हैं तो purchase of stock in trade आता है, purchase of stock in trade आता है। नंबर दो की बात करते हैं तो नंबर दो में हमारे पास इसमें चेंज इन इन्वेंट्री आ जाती है, चेंज इन इन्वेंट्री आ जाती है। नंबर तीन पे हम, नंबर तीन पे हम बात करते हैं तो इसमें फाइनेंस कॉस्ट भी आ जाती है, फाइनेंस कॉस्ट। नंबर चार पे बात करते हैं तो इसमें एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस आते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में। और नंबर पाँच में हम बात करते हैं तो हमारे पास जो डेप्रिसिएशन है वो आ जाता है। नंबर छः में बात करते हैं तो हमारे पास जो अदर एक्सपेंसेस है वो सारे आ जाते हैं। देखिए नंबर एक की हमने बात की purchase of stock in trade, इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो हमारा ओपनिंग स्टॉक नहीं, इसमें तो हमारा जो परचेज है और परचेज से संबंधित जो भी हमारा माल है वो आ जाएगा। चेंज इन इन्वेंट्री में क्या होता है कि ओपनिंग स्टॉक में से क्लोजिंग स्टॉक घटाकर जो भी राशि बचेगी वो आ जाएगी। फाइनेंस कॉस्ट के अंतर्गत जो हमने ब्याज वगैरह का भुगतान किया है वो आ जाएगा। और डेप्रिसिएशन में डेप्रिसिएशन आ जाएगा। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस के अंतर्गत अगर कर्मचारियों से संबंधित जैसे कोई मजदूरी है, कोई वेतन है या कर्मचारी के कल्याण से संबंधित कोई खर्चा किया गया है तो वो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस के अंतर्गत आ जाएगा। चलिए हम सवाल को हल करते हैं और देखते हैं कि उसमें कौन-कौन सी मदें हमारे पास दी गई है। देखिए सवाल हमारे सामने दिया गया है एक सवाल में लिखा गया है कि निम्न सूचनाओं से तुलनात्मक लाभ हानि विवरण तैयार कीजिए। Comparative profit and loss statement हमें बनाना है और हमारे पास दो अवधियां दी गई है, 2015 और 2016-17। ठीक है, अब इन अवधियों के आधार पर हमें comparative profit and loss statement बनाना है। तो सबसे पहले हमारे पास दिया गया है विनिर्माण व्यय। देखिए विनिर्माण व्यय की राशि पैंतीस हज़ार और अस्सी हज़ार है, इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस में कहीं शामिल नहीं करेंगे, इस पर काटा लगा दिया। प्रारंभिक रहतिया कितना है तीस हज़ार और सोलह सत्रह में कहता है कि अंतिम रहतिये का साठ प्रतिशत। तो चलिए देखते हैं अंतिम रहतिया कितना है। उसके अलावा विक्रय कितना है नौ लाख साठ हज़ार और चार लाख पचास हज़ार रुपये। परचेज रिटर्न कितनी है चार हज़ार और छः हज़ार रुपये। अंतिम रहतिया प्रारंभिक रहतिये का एक सौ पचास परसेंट तो तीस हज़ार का एक सौ पचास परसेंट पैंतालीस हज़ार हो जाएगा। और यहाँ पर अंतिम एक लाख है तो यहाँ पर इसका ओपनिंग हो जाएगा साठ हज़ार। एक लाख का साठ प्रतिशत कितना हो जाएगा साठ हज़ार रुपये। उधार क्रय की बात करते हैं तो उधार क्रय पंद्रह सोलह में एक लाख पचास हज़ार और रोकड़ क्रय उधार क्रय का अस्सी प्रतिशत, तो एक लाख पचास हज़ार का अस्सी प्रतिशत कितना हो जाएगा एक लाख बीस हज़ार। ठीक है, दोनों को जोड़ देख के हम निकाल लेंगे तो दो लाख सत्तर हज़ार हो जाएगा। दो लाख सत्तर हज़ार में से चालीस हज़ार रुपये रिटर्न है तो दो लाख छियासठ हज़ार रुपये परचेज बच जाएगी। इसके अलावा हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर जो उधार क्रय है वो 150 प्रतिशत नगद क्रय का है और नगद क्रय है चालीस हज़ार, तो 150 प्रतिशत चालीस हज़ार का कितना हो जाएगा? साठ हज़ार। तो साठ हज़ार प्लस चालीस हज़ार एक लाख, एक लाख में से छः हज़ार रुपये परचेज रिटर्न घट गया, तो कितनी परचेज बचेगी? चौरानवे हज़ार रुपये बचेगी। उसके अलावा देखिए बाहरी ढुलाई कितनी है? दस हज़ार और तीस हज़ार रुपये, ये किसमें चले जाएगी? बाहरी ढुलाई चले जाएगी अदर एक्सपेंसेस में। भवन है एक लाख और दो लाख, तो इस पर डेप्रिसिएशन कितना है? बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत, तो एक लाख का बीस प्रतिशत बीस हज़ार और दो लाख का दस प्रतिशत दस बीस हज़ार। उसके अलावा देखिए बैंक अधिविकर्ष पर ब्याज है पाँच हज़ार रुपये और यहाँ पर कुछ नहीं है, तो ये किसमें जाएगा? फाइनेंस कॉस्ट में जाएगा। किसमें जाएगा? फाइनेंस कॉस्ट में। और ऋण पत्र, ऋण पत्रों पर ब्याज की दर है दस प्रतिशत है, कितनी? तो दो लाख का दस प्रतिशत बीस हज़ार रुपये। और यहाँ पर सोलह सत्रह में देखिए जो बीस लाख है ना, इसको दो लाख कर लेना भाई, इसको कितना कर लेना? दो लाख। तो दो लाख का दस परसेंट भी कितना हो गया? बीस हज़ार रुपये। तो ये दोनों भी फाइनेंस कॉस्ट में जाएगा बीस बीस हज़ार रुपये। ठीक है, अब अगला जो हमारा बिंदु है कि कॉपीराइट के विक्रय से लाभ कितना? दस हज़ार और बीस हज़ार, ये जाएगा अदर इनकम में। किसमें जाएगा? अदर इनकम में। अगला जो तो बिंदु है व्यक्तिगत कार के विक्रय से हानि। देखिए व्यक्तिगत कार के विक्रय से हानि हुई है तो इसका लेखा हम कहीं भी नहीं करेंगे व्यवसाय में। ठीक है, व्यक्तिगत कार के विक्रय से हानि है, इसका हम कहीं लेखा नहीं करेंगे। अन्य प्रचालन व्यय, अन्य प्रचालन व्यय में देखिए बीस हज़ार ये पंद्रह सोलह में है और दस हज़ार रुपये इसमें है सोलह सत्रह में, तो ये दोनों किस में जाएंगे? अदर एक्सपेंसेज में चले जाएंगे। किस में चले जाएंगे? अदर एक्सपेंसेज में। तो देखिए सवाल शुरू शुरू करने से पहले हम इसका क्या एक छोटा सा वर्किंग नोट बनाएंगे ताकि सवाल है वो आसानी से हल हो जाए। तो वर्किंग नोट देखिए हमने जो बनाया है तो पॉइंट टू पॉइंट बनाया है। सबसे पहले एक नंबर पॉइंट पर purchase of stock in trade, purchase of stock in trade. तो इसमें देखिए cash purchase, credit purchase minus purchase return, minus purchase return. अब 2015-16 की भी निकालेंगे और 2016-17 की भी निकालेंगे। तो 2015-16 की हमने देखी थी तो एक लाख पचास हज़ार प्लस एक लाख बीस हज़ार माइनस चार हज़ार। ऊपर हमने इसके बारे में चर्चा कर ली थी कि एक लाख पचास हज़ार कैसे, एक लाख बीस हज़ार कैसे। तो उसमें सवाल में दिया गया था कि जो उधार बिक्री है वो एक लाख पचास हज़ार है, जो नगद बिक्री है वो उधार बिक्री का अस्सी प्रतिशत है। तो एक लाख पचास हज़ार का अस्सी प्रतिशत एक लाख बीस हज़ार आ गया था। तो इन दोनों को जोड़कर हमने चार हज़ार घटाया तो हमारी बिक्री उधार दो हज़ार पंद्रह सोलह का क्रय कितना आ गया? दो लाख छियासठ हज़ार रुपये आ गया। ठीक है, अब 2016-17 की बात करते हैं तो 2016-17 में भी चालीस हज़ार प्लस साठ हज़ार माइनस छः हज़ार, तो 2016-17 का परचेज कितना आ गया? चौरानवे हज़ार आ गया। ये भी ऊपर सवाल में दिया गया था कि जो रोकड़ है वो जो रोकड़ क्रय है वो कितना है, एक बार देख लेते हैं कि जो रोकड़ क्रय है वो भाई साठ हज़ार है और उधार क्रय वो रोकड़ क्रय का एक सौ पचास प्रतिशत है, तो ये साठ हज़ार हो गया और ये चालीस हज़ार हो गया, तो दोनों को जोड़ने पर कितने हो गए, एक लाख रुपए हो गए। तो एक लाख में से रिटर्न छः हज़ार घटा दी तो कितने आ गए, चौरानवे हज़ार रुपये। फिर नंबर दो बिंदु हम निकालेंगे change in inventory. Change in inventory, change in inventory का सूत्र हो गया opening stock minus closing stock है। तो ओपनिंग स्टॉक में से क्लोजिंग स्टॉक निकालेंगे तो 2015-16 में ओपनिंग स्टॉक तीस हज़ार में से पैंतालीस हज़ार गया तो पंद्रह हज़ार की कमी होगी। कमी को किसमें दिखाते हैं, ब्रैकेट में। फिर 2016-17 में साठ हज़ार में इस एक लाख घटाएँगे तो कितनी कमी होगी, चालीस हज़ार की। ठीक है, उसके बाद में हम निकालेंगे फाइनेंस कॉस्ट। तो फाइनेंस कॉस्ट में मैंने आपको कहा कि जो हमने ब्याज का भुगतान किया, इंटरेस्ट का भुगतान किया, उसको दिखाएँगे। तो एक तो इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट हो गया और एक इंटरेस्ट ऑन डेबेंचर हो गया, टेन परसेंट डेबेंचर सवाल में दिया गया है। तो 2015-16 में हम बात करते हैं तो 2015-16 में इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट तो है पाँच हज़ार, कितना, पाँच हज़ार सवाल में दिया गया है। और जो हमारे पास डिबेंचर है वो दो लाख है और दो लाख का दस परसेंट निकालने पर कितना आ गया, बीस हज़ार, और दोनों को जोड़ेंगे तो पच्चीस हज़ार दो हज़ार पंद्रह सोलह के हो गए। और दो हज़ार सोलह सत्रह में जो बीस लाख रुपए के डिबेंचर दे रखे हैं पर्सन में, उसको दो लाख कर लेना। अब दो लाख का दस परसेंट निकालते हैं तो कितना आएगा, बीस हज़ार रुपये। ठीक है, तो दो हज़ार पंद्रह सोलह में पच्चीस हज़ार और दो हज़ार सोलह सत्रह में बीस हज़ार। उसके बाद में अदर एक्सपेंसेस की हम बात करते हैं तो अदर एक्सपेंसेस में देखिए एक तो कैरिज आउटवर्ड है और एक अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है, इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो 2015-16 में दस हज़ार और बीस हज़ार कितने हो गए, तीस हज़ार, और 2016-17 में तीस हज़ार प्लस दस हज़ार कितने हो गए, चालीस हज़ार हो गया। उसके बाद में हम देखेंगे डेप्रिसिएशन। क्या देखेंगे, डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन में हमारे पास जो भी भवन है उस भवन का कितना परसेंट है, दो हज़ार पंद्रह सोलह में तो एक लाख की भवन है उसका बीस परसेंट बीस हज़ार हो जाएगा, और दो हज़ार सोलह सत्रह में दो लाख की भवन है उसका दस परसेंट कितना हो जाएगा, बीस हज़ार रुपये हो जाएगा। यह हमने जो गणना है वो कर ली। अब हम क्या बनाएंगे, comparative profit and loss for the year ended इकतीस मार्च दो हज़ार सोलह एंड सत्रह बनाएंगे। देखिए कि आपके सामने जो comparative statement of profit and loss बना रहे हैं तो हमने हेडिंग लगा दी। हेडिंग लगाने के बाद पर्टिकुलर हो गया 2015-16 अमाउंट, 2016-17 अमाउंट, एब्सोल्यूट चेंज जो कमी या वृद्धि का है वो आ गया, फिर परसेंटेज चेंज इसमें क्या आ जाएगा, प्रतिशत आ जाएगा। तो सबसे पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन यानी बिक्री की हम बात करते हैं तो हमारे पास सवाल में ऊपर जो बिक्री दी गई थी वो हमने लिखी, फर्स्ट नंबर लगा के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन नौ लाख साठ हज़ार और चार लाख पचास हज़ार। कमी या वृद्धि वाले कॉलम में हम बात करते हैं, पहले हम इसको बना लेते हैं उसके बाद कमी या वृद्धि की बात करेंगे। फिर उस पर हमने देखा था कि कोई संपत्ति बेचने पर लाभ हुआ है वो कितना हुआ है, कॉपीराइट के विक्रय से लाभ दस हज़ार और बीस हज़ार, ये हमारी अदर इनकम हो गई। क्या हो गई? अदर इनकम। तो इसको हमने अदर इनकम में दिखा दिया। यहाँ पर अदर इनकम दस हज़ार और बीस हज़ार जोड़ने पर टोटल रेवेन्यू कितनी होगी? नौ लाख सत्तर हज़ार और चार लाख सत्तर हज़ार रुपये। फिर एक्सपेंसेस की हम बात करते हैं तो number A purchase of stock in trade ऊपर अभी हमने निकाला था दो लाख छियासठ हज़ार और चौरानवे हज़ार। फिर change in inventory, change in inventory का सूत्र हो गया opening stock minus closing stock, तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार की कमी और यहाँ पर चालीस हज़ार की कमी। फिर number C finance cost, finance cost में जो हमने ब्याज चुकाया है वो हमने लिख दिया तो पच्चीस हज़ार पंद्रह सोलह में और सोलह सत्रह में बीस हज़ार। उसके बाद में हमने जो डेप्रिसिएशन निकाला था ऊपर, वो डेप्रिसिएशन भी हम यहाँ दिखाएंगे। डेप्रिसिएशन पंद्रह सोलह में बीस हज़ार और सोलह सत्रह में बीस हज़ार। गणनाएं ऊपर पूरी दी गई है, आप वहाँ से संतुष्ट हो जाएं और उसको देख लें किस तरीके से कौन सी राशि निकली है। उसके बाद अदर एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो अदर एक्सपेंसेस में एक तो कैरिज आउटवर्ड हो गया और एक अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हो गया, दोनों को जोड़ के हमने पंद्रह सोलह में तीस हज़ार और सोलह सत्रह में चालीस हज़ार रुपये दिखा दिए। फिर इन सभी खर्चों को जोड़ने पर टोटल एक्सपेंसेस कितना आ गया? तीन लाख छब्बीस हज़ार तो पंद्रह सोलह का और एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये सोलह सत्रह का। ठीक है, फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स हम निकालेंगे तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स कैसे निकलेगा? टोटल रेवेन्यू में से टोटल एक्सपेंसेस हम घटा देंगे तो इसका तो छः लाख चौवालीस हज़ार और इसका तीन लाख छत्तीस हज़ार रुपये, यानी नौ लाख सत्तर हज़ार में से हमने कितना घटाया? नौ लाख सत्तर हज़ार में से ती-, तीन लाख छब्बीस हज़ार घटाने पर कितना आ गया? छः लाख चौवालीस हज़ार और चार लाख सत्तर हज़ार में से एक लाख चौंतीस हज़ार घटाने पर तीन लाख छत्तीस हज़ार रुपये प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ गया। अब प्रॉफिट पर टैक्स की बात करते हैं तो 2015-16 में तो टैक्स है वो 50% है लाभों का और 2016-17 में 40% है। तो हमने लेस इनकम टैक्स निकाला तो इसका 50% तीन लाख बाईस हज़ार और इसका 40% एक लाख चौंतीस हज़ार चार सौ। और घटाने के बाद में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करते हैं तो पंद्रह सोलह का तीन लाख बाईस हज़ार और सोलह सत्रह का दो लाख एक हज़ार छः सौ रुपये आ गया। ये तो बन गया हमारा क्या? Profit and loss statement. अब तुलनात्मक की बात करते हैं तो तुलनात्मक के अंतर्गत जो अगला कॉलम है वो तो अंतर का, परिवर्तन का, कमी या वृद्धि का होगा और फिर इस कमी या वृद्धि को हम किस में निकालेंगे? प्रतिशत के रूप में व्यक्त करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि पंद्रह सोलह में नौ लाख साठ हज़ार था, घटकर कितना हो गया? चार लाख पचास हज़ार, तो पाँच लाख दस हज़ार की कमी हो गई। तो आधार वर्ष इसमें कौन सा है? दो हज़ार पंद्रह सोलह है, तो भाग हमेशा पंद्रह सोलह की राशि का लगेगा। तो इसमें देखिए पाँच लाख दस हज़ार बट्टा नौ लाख साठ हज़ार गुणा सौ, हल करने पर कितना आएगा? तिरपन पॉइंट तेरह प्रतिशत। ठीक है, अगला देखते हैं, इसमें देखते हैं टोटल अदर इनकम में दस हज़ार थी, बढ़कर बीस हज़ार हो गई, तो दस हज़ार की क्या हुई, वृद्धि हुई, तो दस हज़ार बटा आधार वर्ष की राशि दस हज़ार गुणा सौ, दस हज़ार से दस हज़ार कट गया, सौ प्रतिशत की वृद्धि देखी गई। उसके बाद में हम देखते हैं टोटल रेवेन्यू नौ लाख सत्तर हज़ार घटकर कितनी होगी, चार लाख सत्तर हज़ार, तो पाँच लाख की क्या होगी, कमी होगी। पाँच लाख बट्टा नौ लाख सत्तर हज़ार गुणा सौ करेंगे तो इक्यावन पॉइंट पंद्रह प्रतिशत की यहाँ पर क्या होगी, कमी होगी। इस पर आप ब्रैकेट लगा लें भाई, जो इक्यावन पॉइंट पचास प्रतिशत है इसकी क्या लग जाएगा, ब्रैकेट लग जाएगा, क्योंकि कमी हुई है यहाँ पे, ठीक है ना, इसको ठीक कर लेना। उसके बाद एक्सपेंसेस की हम बात करते हैं तो एक्सपेंसेस में देखिए दो लाख छियासठ हज़ार से घटकर कितने हो गए, चौरानवे हज़ार, तो खर्चों में क्या हुई, कमी हुई, तो एक लाख बहत्तर हज़ार की कमी, एक लाख बहत्तर हज़ार बट्टा दो लाख छियासठ हज़ार गुणा सौ करेंगे तो चौंसठ पॉइंट सत्तर प्रतिशत की purchase of stock in trading में क्या हुई है, कमी दर्ज की गई है। उसके बाद में चेंज इन इन्वेंट्री की बात करते हैं तो पहले पंद्रह हज़ार, फिर कितने हो गए चालीस हज़ार, तो पच्चीस हज़ार की क्या हुई कमी, और पच्चीस हज़ार की कमी होने पर हम निकाल के देखेंगे तो पच्चीस हज़ार बट्टा पंद्रह हज़ार गुणा सौ करेंगे तो एक सौ छियासठ पॉइंट सड़सठ प्रतिशत की क्या होगी, कमी होगी। कमी होने से हम इसको किसमें दिखा दिया, ब्रैकेट में दिखा दिया। अब आगे और फाइनेंस कॉस्ट की बात करते हैं तो दो हज़ार पंद्रह सोलह में पच्चीस हज़ार, दो हज़ार सोलह सत्रह में बीस हज़ार, घट कितनी कमी होगी, पाँच हज़ार, प्रतिशत में व्यक्त करेंगे पाँच हज़ार बटा पच्चीस हज़ार गुणा सौ, जीरो से जीरो कट गया, पाँच सौ पच्चीस पच्चीस और पच्चीस चौका सौ, दो पंजा दस, बीस, तो कितना आ गया, बीस प्रतिशत की कमी आ गई, ठीक है। आगे डेप्रिसिएशन की बात करते हैं तो डेप्रिसिएशन में तो नो चेंज है, बीस हज़ार था, बीस हज़ार रह गया, कोई परिवर्तन नहीं है। उसके बाद अदर एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो अदर एक्सपेंसेस तीस हज़ार था, बढ़कर कितना हो गया चालीस हज़ार, दस हज़ार की वृद्धि हुई तो दस हज़ार बट्टा तीस हज़ार, दस हज़ार बट्टा आधार वर्ष, देखिए सभी राशि जो भाग है वो आधार वर्ष की राशि का लगेगा, तो आधार वर्ष की राशि तीस हज़ार गुणा सौ, जीरो से जीरो कट गया, ये जीरो कट गया, तीन का भाग सौ में लगाएंगे तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत की वृद्धि। इसी प्रकार से हम आगे देखेंगे टोटल एक्सपेंसेज है वो तीन लाख छब्बीस हज़ार घटकर कितने हो गए एक लाख चौंतीस हज़ार, तो एक लाख बानवे हज़ार की कमी हुई और एक लाख बानवे हज़ार की कमी हुई तो हम जब इसमें देखेंगे कि एक लाख बानवे हज़ार बटा तीन लाख छब्बीस हज़ार तो कितनी होगी, अट्ठावन पॉइंट नौ प्रतिशत की क्या होगी, कमी हो गई। ठीक है, उसके बाद में प्रॉफिट बिफोर टैक्स की हम बात करते हैं कि पंद्रह सोलह में प्रॉफिट कितना हुआ, छः लाख चौवालीस हज़ार, सोलह सत्रह में कितना हुआ, तीन लाख छत्तीस हज़ार, तो तीन लाख आठ हज़ार रुपये प्रॉफिट में क्या हो गई, कमी। फिर इसको प्रतिशत में व्यक्त करेंगे, तीन लाख आठ हज़ार बट्टा छः लाख चौवालीस हज़ार गुणा सौ, हल करने पर क्या आएगा, सैंतालीस पॉइंट तिरासी प्रतिशत की कमी। इसी प्रकार से इनकम टैक्स में भी हम सभी में इसी प्रकार से निकालेंगे, जो अंतर की राशि है उसमें आधार वर्ष की राशि का भाग लगाएंगे, गुणा सौ करेंगे और उसका परिणाम है वो सामने लिख देंगे। अगर कमी है तो उसको ब्रैकेट में और अगर वृद्धि है तो उसको प्लस में दिखा देंगे। और ये राशियाँ इस तरीके से सारी निकाल दी गई है। तो इस तुलनात्मक आय विवरण को देख के हम पता कर सकते हैं कि किस मद में तो कमी हुई और किस मद में वृद्धि हुई। जैसे बात करते हैं कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, तो रेवेन्यू में क्या हुई, पाँच लाख दस हज़ार की कमी हुई। अगर बात करें प्रतिशत में तो तिरपन पॉइंट तेरह प्रतिशत की कमी हुई आधार वर्ष की तुलना में। अन्य की बात करते हैं, जैसे फाइनेंस कॉस्ट की बात करते हैं तो फाइनेंस कॉस्ट में पाँच हज़ार की कमी हुई, लेकिन प्रतिशत में व्यक्त करते हैं तो बीस प्रतिशत की कमी हुई। अदर एक्सपेंसेस की बात करते हैं, दस हज़ार की वृद्धि हुई गत आधार वर्ष की तुलना में, लेकिन प्रतिशत की बात करते हैं तो तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत की वृद्धि हुई। लाभों की बात करते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो आधार वर्ष की तुलना में लाभों में एक लाख बीस हज़ार चार सौ की कमी हुई। आधार वर्ष की तुलना में एक लाख बीस हज़ार चार सौ की कमी हुई, लेकिन प्रतिशत के रूप में व्यक्त करके बताएंगे तो हम ये कहेंगे सैंतीस पॉइंट उनचालीस प्रतिशत की क्या हो गई, कमी हो गई। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, जो तुलनात्मक आय विवरण होता है, तुलनात्मक लाभ हानि विवरण होता है, उसमें जो दी गई अवधियों हैं उन अवधियों में से हम क्या करते हैं, आधार वर्ष की तुलना में अंतर निकालते हैं और अंतर निकालकर उस अंतर को प्रतिशत में व्यक्त करके हम उसका विश्लेषण कर सकते हैं कि लाभ हानि का जो विवरण की विभिन्न मद हैं उन मद में से किस मद में कमी हुई है, किस मद में वृद्धि हुई है, वृद्धि हुई है तो कितने प्रतिशत की हुई है, कमी हुई है तो कितने प्रतिशत की हुई है। तो और हम उपयोगी जो आंकड़े हैं, जो सूचनाएं हैं वो प्राप्त कर सकते हैं और अपने जो निर्णय है व्यवसाय से संबंधित वो ले सकते हैं। और विभिन्न जो उपयोगकर्ता है वो अपने निर्णय इन वित्तीय विश्लेषणों के माध्यम से ले सकते हैं। तो आज की क्लास में हमने लाभ हानि के तुलनात्मक विश्लेषण के बारे में पढ़ा कि लाभ हानि का तुलनात्मक विश्लेषण या आय विवरण का तुलनात्मक विश्लेषण किस प्रकार से हम तैयार करते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.